Good morning and praise the Lord to everyone who is attending this meditation this morning.
सुप्रभात और जय प्रभु यीशु मसीह की। आप में से जितने लोग आज सुबह के इस अध्ययन में उपस्थित हैं,
This is a new day,
ये एक नया दिन है
and uh, we praise the Lord for God's faithfulness who brought us to this day.
और हम परमेश्वर का धन्यवाद देते हैं उसके विश्वास योग्यता के लिए जो हमें आज के दिन तक लाया।
So let's begin this day by being silent in the presence of God to hear His voice.
और इसीलिए इस दिन के शुरुआत में आइए हम परमेश्वर की उपस्थिति में आकर खामोशी के साथ रहें।
Today's meditation is centered around the Gospel according to St. John chapter 20, verse 22.
और आज का जो मनन है वो केंद्रित है यूहन्ना रचित सुसमाचार उसके 20वें अध्याय के 20वें पद पर।
And I want to share a thought concerning the breath of God.
और मैं परमेश्वर के सांस के विषय पर एक बात आपके सामने रखना चाहता हूं।
This verse says, As the Father has sent me, I am sending you. And with that, he breathed on them and said, Receive the Holy Spirit.
यहां इस प्रकार लिखा है, ये कहकर उसने उन पर फूंका और उनसे कहा, पवित्र आत्मा लो।
Now, the, the breath of God.
परमेश्वर का सांस।
First, he told his disciples he was sending uh, them forth as uh, apostles to preach the gospel everywhere.
इससे पहले यीशु मसीह ने उन्हें कहा कि वो उन्हें प्रेरित के रूप में भेज रहा है ताकि सुसमाचार को दुनिया के कोने-कोने तक पहुंचाए।
As the Father has sent me, now I am sending you.
और कहता है कि जैसे पिता ने मुझे भेजा है उसी प्रकार से मैं तुम्हें भेज रहा हूं।
And with that, he breathed upon them, saying, Receive all of you the Holy Spirit.
और ये कहकर उसने उन पर फूंका और उनसे कहा, पवित्र आत्मा लो।
That is the breath of God.
ये है परमेश्वर का सांस।
The breath of God is a life giving energy.
परमेश्वर का सांस जीवन देने वाली एक ऊर्जा है
And without this energy, there is no movement,
और इस ऊर्जा के बिना किसी प्रकार का हाथ पैर का चलना नहीं संभव है, किसी प्रकार का क्रिया संभव नहीं है और ना ही किसी प्रकार की भावनाएं पाई जाती हैं।
no action, no emotion.
No potential for growth,
और बढ़ोतरी के लिए क्षमता भी नहीं पाई जाती,
no potential for addition or multiplication.
ना ही किसी बात को जोड़े जाने की क्षमता और ना ही गुणा किए जाने की क्षमता।
Now, concerning this, two other occasions, let us consider when the breath of God made alive the lifeless.
और इन्हीं बातों को ध्यान में रखते हुए हम दो ऐसे घटनाओं को या स्थानों को देखें जहां पर निर्जीव अवस्था या बातों में परमेश्वर के सांस के द्वारा जीवन लाया गया।
Uh, no doubt John was thinking back, uh, to the old story of the creation of man.
और इस बात को ध्यान में रखते हुए हम इसमें कोई संदेह नहीं कि यूहन्ना रचित सुसमाचार पुराने नियम में पाए जाने वाले सृष्टि की कहानी को ध्यान में रखता है।
Concerning this, Genesis chapter 2 verse 7 says,
और इस संदर्भ में उत्पत्ति का पुस्तक उसके दूसरे अध्याय के सातवें पद में इस प्रकार लिखा है,
And the Lord God formed man of dust from the ground
तब यहोवा परमेश्वर ने आदम को भूमि की मिट्टी से रचा
and breathed into his nostril the breath of life, and man became a living being.
और उसके नथनों में जीवन का श्वास फूंक दिया और आदम एक जीवित प्राणी बन गया।
See, he just made the form of man's body,
परमेश्वर ने मिट्टी से केवल मनुष्य का शरीर का एक रूप बनाया, लेकिन उस रूप में जान नहीं थी।
but there was no life. The body was just lying on the ground,
वो रूप केवल ऐसी भूमि पर पड़ी हुई थी
which he made with his own hand.
जिस रूप को परमेश्वर ने अपने हाथों से स्वयं बनाया।
But then he stooped down and breathed into the nostril his own breath.
लेकिन फिर उसके बाद परमेश्वर ने अपने ही मुंह से आदम के नथनों में अपनी सांस फूंका
Thus, the man became a living soul.
और इसके द्वारा मनुष्य एक जीवित प्राणी बना।
What is the lesson here?
यहां पर हमें क्या सीख मिलता है?
The life that is within you
आपके अंदर जो जान है वह आपकी अपनी नहीं है,
is not yours. It is God's own breath.
वो परमेश्वर का स्वयं का सांस है।
You are alive because of His life within you.
आप केवल इसीलिए जीवित हैं क्योंकि परमेश्वर का सांस आपके अंदर है।
Always remember, therefore, treat your life with respect and with decency and, uh, with dignity.
इसीलिए हमेशा ध्यान में रखें, अपने जीवन का को बहुत आदर के साथ संभालें, सही रीति से चलाएं।
Don't misuse your life.
अपने जीवन का दुरुपयोग ना करें और ना ही उसके साथ गलत व्यवहार करें।
Don't mistreat your life. But on the other hand, protect that life within you from all these destructive elements.
लेकिन दूसरी ओर जो नाश करने वाली बातें हैं या वस्तुएँ हैं, उनसे अपने जीवन को आप सुरक्षित रखना।
So this is the first occasion we read in the Bible that a lifeless form has suddenly became alive by the breath of God.
तो ये पहली घटना है जहाँ पर एक निर्जीव रूप में परमेश्वर के सांस के द्वारा जीवन प्रवेश कर गया।
You know, the same kind of thing. The second instance is in the book of Ezekiel, the prophet has experienced and saw something similar to this.
और इसी प्रकार से एक दूसरी घटना है जो हम पाते हैं यहेजकेल की पुस्तक में, जहाँ पर यहेजकेल नबी ने भी ऐसा ही एक दृश्य देखा।
And Ezekiel was brought, uh, and, uh, uh, placed i-, i-, in the middle of a valley filled with dry bones.
यहेजकेल को एक ऐसे वादी में लाया गया था जहाँ पर जिधर भी वो देखे वहाँ पर सूखी हड्डियाँ ही दिखाई दे रही थी।
And there Ezekiel heard the voice of God speaking to the wind.
और वहाँ पर हिजकिएल ने परमेश्वर के वाणी को सुना जब परमेश्वर हवाओं को संबोधित कर रहा था।
Come from the four winds, O breath, and breathe upon these slain that they may live.
और वहाँ पर परमेश्वर ये आज्ञा देता है कि चारों, अ, चारों ओर से जो हवाएँ हैं, चारों दिशा से आओ और इन सूखी हड्डियों में अपने जान को फूंको।
Ezekiel chapter 37, verse 9.
ये हम पाते हैं यहेजकेल के पुस्तक उसके सैंतीसवें अध्याय के नवें पद में।
Now here in John's Gospel, Jesus is commissioning his disciples.
यूहन्ना रुस-, अ, रचित सुसमाचार के भाग में जो पढ़ा, वहाँ पर हम देखते हैं यीशु मसीह अपने चेलों को अधिकार दे रहा है।
What Jesus told his disciples meant two things.
और जो आज्ञा यीशु दे रहा था उसमें से दो अर्थ हमें समझ में आती हैं।
Number one, it means Jesus Christ needs the church.
पहली बात, पहली बात ये समझना जरूरी है, प्रभु यीशु को कलीसिया की आवश्यकता है।
Jesus had come with a message to all men everywhere.
प्रभु यीशु मसीह जब पृथ्वी पर आया तो पूरे संसार भर में जितने भी लोग थे, सारे मानव जाति के लिए एक संदेश लेकर आया।
Now he is going back to his Father.
अब ये वो समय है जब प्रभु यीशु वापस अपने पिता के पास लौट रहा है
And the message could never be taken to all men unless the church does it.
और ये संभव नहीं था कि ये संदेश सारे मानव जाति तक पहुंचाया जाए जब तक कलीसिया इसमें शामिल ना हो।
That means Christ is dependent on his church.
इसका अर्थ यह है, प्रभु यीशु मसीह अपने कलीसिया पर निर्भर है।
The second truth we see is this.
और जो दूसरा सत्य जो हमें दिखाई पड़ती है वो ये है
It also means the church needs Christ.
कि कलीसिया को प्रभु यीशु की आवश्यकता है,
Christ needs the church,
मसीह को कलीसिया की आवश्यकता है और कलीसिया को मसीह की आवश्यकता है।
and the church needs Christ. A person who is to be sent needs someone to send him.
भेजे जाने वाले व्यक्ति को भेजने वाले की आवश्यकता है
Not only he needs a person to send him, but he also needs a message.
और न केवल भेजने वाले की आवश्यकता है परंतु एक संदेश की भी आवश्यकता है और साथ में एक अधिकार की आवश्यकता है और एक सामर्थ्य की आवश्यकता है
He needs a power. And he needs an authority to back up his message.
ताकि उस संदेश के पीछे भी एक शक्ति हो।
And without Jesus, the church has no message.
और बिना यीशु के कलीसिया के पास ना तो कोई संदेश होगा और बिना यीशु के
Without Jesus, she has no power.
कलीसिया के पास कोई सामर्थ्य नहीं है और बिना यीशु के
Without Jesus, the church has no authority.
कलीसिया के पास कोई अधिकार भी नहीं।
So, after commissioning, uh, commissioning, he breathed upon them,
और इसीलिए अधिकार देने के बाद यहां पर हम पाते हैं यीशु मसीह ने उनके ऊपर फूंका
and the church went forth,
और उसके बाद कलीसिया निकल पड़ी
and the world is never the same.
और उसके पश्चात दुनिया कभी वैसी ही नहीं रही।
Probably this present generation is the last of disciples, of his disciples, to carry on the task,
हो सकता है आज का जो युग है, आज का जो पीढ़ी है, वो शायद आखिरी पीढ़ी हो इस संदेश को दुनिया तक पहुंचाने के लिए,
because the coming or the return of the Lord Jesus Christ is right at the door.
क्योंकि प्रभु यीशु मसीह का आगमन बिल्कुल द्वार पर है।
And carry on this task
और इस जिम्मेदारी को पूरा करने के लिए
by Christ's authority to bring the world the saving power of the gospel.
मसीह के उस संदेश को पहुंचाना जिससे मानव जाति बच सके।
This is the reason Jesus Christ Himself has commissioned His church and then empowered the church.
यही वो कारण है जिससे कि मसीह ने कलीसिया को अधिकार भी दिया और उसे सामर्थ्य भी दिया।
So, my friends, you are a part of the church.
इसीलिए मेरे प्रियो, आप जो कलीसिया के एक हिस्से हैं,
This responsibility is to be shared by everyone who is a part of the church or who is the member of Christ's body.
ये जिम्मेदारी कलीसिया के हर सदस्य की बनती है, हर उस व्यक्ति का जो अपने आप को मसीह यीशु से जोड़े हैं।
What are you doing to accomplish this task?
इस जिम्मेदारी को पूरा करने के लिए आप क्या कर रहे हैं?
Your part you need to play.
आपका हिस्सा, आपका रोल आप ही कर सकते हैं।
So keep a few New Testament in your bag when you go out,
इसीलिए जब कभी भी आप घर से बाहर निकले, अपने थैली में या अपने पास कुछ नए नियम रखें
or a, or a good a tract containing a good salvation message,
या सुसमाचार संबंधित एक अच्छी पर्ची आप रखें, कुछ पर्चियों को रखें,
or share your testimony with somebody. Let that someone see the power of God at work.
लेकिन या फिर आप अपने गवाही को किसी के साथ बांटें ताकि लोग देख सके और समझ सके कि आपके जीवन में परमेश्वर के सामर्थ्य ने किस तरह से कार्य किया।
So if you are a person who confess and who proclaim that Jesus Christ is alive within you,
यदि आप ऐसे व्यक्ति हैं जो इस बात को ऐलान करते हैं, घोषित करते हैं कि परमेश्वर के सामर्थ्य आपके अंदर कार्य कर रहा है, मसीह आप में जीवित है
and that you are a follower of Jesus,
और आप प्रभु यीशु के अनुयायी हैं,
then you have to be a missionary.
तो फिर ये ज़रूरी है कि आप एक सेवा कार्यक हों,
Because anyone who professes that Jesus is alive within you must possess his spirit.
क्योंकि हर एक वो व्यक्ति जो कहता है मेरे अंदर यीशु जीवित है, उसको ये भी घोषित करना है कि परमेश्वर की आत्मा मुझ में है
And his spirit is a missionary spirit.
और परमेश्वर की आत्मा सेवा कार्य की आत्मा है।
He is the greatest missionary ever walked on the face of the earth.
और इस पृथ्वी पर चलने वाले सबसे महान मिशनरी प्रभु यीशु मसीह स्वयं थे।
He came all the way from heaven
वो पूरे स्वर्ग से चलकर आए, इस पृथ्वी तक पहुंचे
down to this earth and walked on this earth.
और इस पृथ्वी पर वो चले
And for three and a half years, without any rest, without any vacation, without any money, without anything else,
और साढ़े तीन वर्षों तक बिना किसी विश्राम के, बिना छुट्टी लिए, बिना धनराशि जमा किए।
He went from places to place, met thousands of people,
वो जगह जगह गया, हजारों के संख्या में लोगों से मिला
and he revealed himself to them.
और अपने आप को प्रकट किया।
Then he went to the cross.
उसके बाद अपनी यात्रा में वो क्रूस की ओर गया, जहां पर वो अपने आप को बलिदान के रूप में चढ़ाया, अपने रक्त को बहने दिया
He died on, he died on the cross, shed his blood, and then he rose again on the third day.
और मरा, लेकिन वो तीसरे दिन दोबारा जी उठा।
He is alive.
आज वो जीवित है।
And this incident happened soon after his resurrection.
और ये जो हमने भाग पढ़ा है, ये उसके पुनरुत्थान के कुछ समय बाद की बात है।
He made his disciples alive,
उसने अपने शिष्यों में ऐसी जान फूंक दी कि वो अपने कार्य के लिए तैयार हो गए
ready for action, ready to go and take this message of good news of salvation.
और इस शुभ संदेश को दुनिया तक पहुंचाने की तैयारी में वो आ गए थे।
And then on the day of Pentecost,
और फिर उसके बाद पिन्तेकुस्त के दिन
they were baptized in the Holy Spirit.
वे पवित्र आत्मा का बपतिस्मा प्राप्त किए।
See, the breathing was making them alive,
ये जो सांस देने वाली बात है, इसके द्वारा उनके अंदर पुनः जान आ गई,
and the baptism was to empower them.
लेकिन बपतिस्मा उन्हें सामर्थ्य देने के लिए था
It gives them power to witness.
और गवाह देने, गवाही देने के लिए एक शक्ति।
And this is our inheritance.
ये हमारा भाग है।
Let us be filled with the Holy Spirit.
होने दे कि हम पवित्र आत्मा से भरे रहें
And let that power of the Spirit enables us to be a witness, to be witnesses for Jesus.
और इस सामर्थ्य के द्वारा हम प्रभु यीशु के लिए सामर्थी गवाह बनने पाएं।
God bless you.
प्रभु आपको आशीष दे।
Have a wonderful day today.
आपका दिन बहुत ही शुभ होने पाए।
Lord, I praise you and thank you for speaking to us.
प्रभु जी, हम धन्यवाद देते हैं कि आज आपने हमसे बातचीत करी।
Now we know our responsibility.
अब हम अपनी जिम्मेदारियों को जानते हैं।
May we be a true disciple of you, Lord.
होने दे कि हम आपके एक सच्चे अनुयायी बने।
Holy Spirit, you empower us.
पवित्र आत्मा, आप हमें सामर्थ्य दें, हमें प्रयोग करें
Use us that we may win some and bring them along when you come.
कि हम आत्माओं को जीतने पाएं और जब आप आओगे हम उन्हें अपने साथ ला सके।
In Jesus' name.
प्रभु यीशु मसीह के नाम में आमीन।
God bless you.
प्रभु आप सबों को बहुत आशीष दे।
Have a great. Amen.
जय प्रभु यीशु मसीह की।